इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Article 323 A के बारे में। ये आर्टिकल बताता है Administrative Tribunals के बारे में। पहले जानते हैं Tribunal क्या होता है। तो Tribunal ऐसा आप समझिए कि एक कोर्ट जिसको कि जल्दी जल्दी अपना फैसला ख़त्म करना होता है और वो अपना कोर्ट से वो जल्दी रूप से अपना फैसला सुनाती है और उसका जो फैसला होता है वो सिटीजन्स पे, जो भारत का नागरिक है उस पर बाइंडिंग होगा और वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में ही अपील कर सकता है और कहीं पर अपील नहीं कर सकता है, जैसा कॉम्पिटेंट होगा, जिस लेवल का Tribunal होगा, और Tribunal का जो फैसला होगा वो आ, हर जगह मान्य होगा। ठीक है, तो Administrative Tribunal बोल रहा है मतलब कि ऐसा Tribunal जो प्रशासन का सिचुएशन को लेकर के या प्रशासन का जो भी इशू है उसको सॉल्व करने के लिए बनाया गया हो। जैसे कि ऑफिसर वगैरह में कुछ डिस्प्यूट हो गया, या फिर कोई आईएएस, आईपीएस या फिर डीआईजी, एसपी वगैरह में डिस्प्यूट हो गया, या फिर कोई इंस्टीट्यूशंस में डिस्प्यूट हो गया, तो जो भी प्रशासन का मैटर है उसके लिए उसको जो बनाया गया एक Tribunal हो गया, उसको बोल सकते हैं हम लोग Administrative Tribunal. ठीक है, तो पहला प्रोविज़न ये बता रहा है कि संविध पार्लियामेंट जो है, मतलब जो संसद है, वो कानून के तहत Administrative Tribunal बना सकती है। ठीक है, अब जो Administrative Tribunal बनाएगी वो क्यों बनाएगी? उसको ऐसा मूड करके बना दे ऐसा नहीं, कुछ काम उसका होगा तब ना। तो वो जो Administrative Tribunal बनाया जाएगा या फिर Administrative Tribunal का जो गठन किया जाएगा वो इसलिए किया जाएगा ताकि कोई भी ऑफिसर या फिर कोई भी ऐसा सिटीजन हो जो कि कंप्लेन कर दिया हो कि उसका जो रिक्रूटमेंट हुआ था, मतलब जो उसका भर्ती हुआ था उसमें कुछ लोचा है, या फिर उसमें कोई दिक्कत हो गया, या फिर जो सर्विस में वो आ रहा था उसका जो पैसा, जो सैलरी मिलना था उसमें चेंजेस हुआ, या जो भी हो, फॉर एग्जांपल जितना उसको पेंशन मिलना था उसमें, या कोई भी कंडीशन में चेंजेस आ गया हो। ठीक है, तो इन सब चीज़ को लेकर के पार्लियामेंट जो है वो Tribunal का गठन कर सकती है, जिससे कि Tribunal जो है वो उसको फैसला कर सके अच्छे से और उस व्यक्ति को justice मिल सके। ठीक है, तो इसलिए Tribunal का गठन किया जाता है। Tribunal का मतलब आप समझ लो कि अगेन फिर से मैं बता देता हूँ, दो या दो से ज़्यादा जज या फिर एक दो जज या फिर जो मतलब जो मुद्दा है उसको जल्दी से ख़त्म कर दे, ठीक है, उसका जल्दी से फैसला निकाल दे, तो ऐसा Tribunal का गठन किया जा सकता है इन सब मामलों में। ठीक है, अब ये जो पब्लिक होगा, फॉर एग्जांपल कोई होगा जो राज्य के ऊपर केस करेगा कि देखिए साहब मेरा जो जो भर्ती था उसमें ऐसा ऐसा धोखेबाजी हुआ है, या फिर जो मेरा पैसा मिलना था वो नहीं मिला वगैरह वगैरह, तो उसके लिए राज्य के स्तर पर Tribunal का गठन किया जा सकता है या फिर यूनियन के स्तर पर गठन किया जा सकता है Tribunal का। ठीक है, अब जो भी कानून मतलब जो भी Tribunal बनाया जाएगा वो क्यों बनाया जाएगा वो तो हम लोगों ने जान लिया। ठीक है, लेकिन अभी हम लोग ये भी थोड़ा सा और अच्छे से इसको जानते हैं कि जो कानून बनाया जाएगा संविधान के द्वारा, संसद के द्वारा, वो कानून में यूनियन के लिए Tribunal हो सकता है, मतलब कि केंद्र सरकार के लिए Administrative Tribunal हो सकता है, और एक अलग Tribunal राज्य के लिए भी हो सकता है, या फिर दो या दो से ज़्यादा राज्यों के लिए एक अलग Tribunal. फॉर एग्जांपल हरियाणा पंजाब के लिए एक अलग, या फिर हरियाणा के लिए अलग और पंजाब के लिए अलग। तो इस हिसाब से संसद को जो भी सही लगे वो उस, उस हिसाब से Tribunal का गठन कर सकता है। और जो Tribunal का गठन होगा उसके लिए जितना जुरिस्डिक्शन है उसका, फॉर एग्जांपल एक बोला जाएगा कि Tribunal को कि आप जो है सर सिर्फ डिस्प्यूट देखिए रिक्रूटमेंट पर, मतलब कि जो व्यक्ति ये बोलेगा कि मेरा जो रिक्रूटमेंट है उसमें कुछ दिक्कत हुआ है, बस वही सब केस आप देखिएगा। तो उस हिसाब से संसद जो है वो ये बता सकती है कि कितना दूर का आपका जुरिस्डिक्शन है, कितना दूर तक आपका न्याय क्षेत्र है, क्या-क्या आपके पास पावर है कि, अम, क्या आप उसको जो भी दोषी है उसको आप सज़ा दे सकते हो या नहीं, उस पर आप जुर्माना लगा सकते हो या नहीं, या फिर कंटेम्प्ट पे लिए आप पनिश कर सकते हो या नहीं। तो इन सब चीज़ों को वो कानून में अच्छे तरीके से बताया जाएगा, ठीक है। और जो ट्राइब्यूनल्स है उसका अथॉरिटी भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा कि आपका फैसला किस लेवल तक मान्य रहेगा और क्या आपका फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज हो सकता है या नहीं हो सकता है, वगैरह वगैरह सब कुछ अच्छे से वहाँ पर दे दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो Tribunal गठन किया जाएगा जिस भी Tribunal का, वो Tribunal के लिए जो भी प्रोसीजर है, जैसे भी प्रोसीजर पे वो काम करेगा, फॉर एग्जांपल हो सकता है कि वो डायरेक्ट अपील कर सकता है या फिर पहले वो किसी सबऑर्डिनेट के पास जाएगा फिर वहाँ पर अपील करेगा, ठीक है। उसके बाद किस लेवल तक वो एविडेंस मांग सकता है, मतलब Tribunal के जो वकील हैं या फिर जो Tribunal के जज हैं वो किस लेवल तक का एविडेंस, किस लेवल तक का वो गवाह को मांग, मांग सकता है और कितना हद तक वो जा सकता है गवाह मांगने में, वो वगैरह वगैरह वो सारी चीज़ें लिख करके आएंगी, ठीक है। तो जितने भी कोर्ट है भारत में, मतलब कि, आ, हाई कोर्ट, आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या फिर आपका सेशंस कोर्ट, ठीक है, तो उन सब कोर्ट, कोर्ट को अलग रखते हुए जो Tribunal का डिसीजन होगा वो कितना मान्य रहेगा, मतलब कि वो पूरा पूरी फाइनल होगा। और जो सुप्रीम कोर्ट है वो उसमें अपना, अ, डिस्क्रिप्शन से, मतलब कि सुप्रीम कोर्ट अगर चाहे तो Tribunal के फैसले पर अपने से उसको ध्यान मतलब ला सकता है, और सुप्रीम कोर्ट हो सकता है कि Tribunal का जो फैसला है उसको चेंज कर दे। तो मतलब सुप्रीम कोर्ट सिर्फ Tribunal का फैसले पर एक तरह से, अ, नज़र रखेगा, बाकी जितने भी कोर्ट्स हैं जैसे कि, अ, हाई कोर्ट, सबऑर्डिनेट कोर्ट, वो सब Tribunal के फैसले पर नज़र नहीं रखेगा और उस पर उसका कोई भी एक तरह से बोल सकते हैं चलती नहीं चलेगा। मतलब कि हाई कोर्ट, सेशन कोर्ट वगैरह वगैरह अलग, ट्राइब्यूनल्स अलग, और सिर्फ Tribunal पे हक है एक तरह से किसका, तो सुप्रीम कोर्ट का, ठीक है। तो ये जो है बताया जाएगा संसद के द्वारा, ठीक है। तो संसद जो कानून बनाएगी उसमें ये सारी चीज़ें लिख सकेगी। और और संसद जो है वो ऐसा ट्राइब्यूनल्स का भी गठन कर सकता है और या फिर जो गठन किया हुआ Administrative Tribunal है उसमें ऐसा मामला को भी ट्रांसफ़र कर सकता है जो किसी कोर्ट में फंसा हुआ हो या फिर जो किसी अथॉरिटी के पास फंसा हुआ हो और वो Tribunal के पास उसको उसका जुरिस्डिक्शन में आता हो। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि एक Tribunal जो है वो उसका गठन किया गया सरकार के द्वारा और वो जो Tribunal है वो देखता है कि किसी भी ऐसा व्यक्ति का रिक्रूटमेंट में, मतलब फॉर एग्जांपल Civil Services का जो है रिक्रूटमेंट में जो उसका भर्ती हुआ उसमें कहीं धांधली तो नहीं हुआ। अब वो जो धांधली वाला केस है वो हाई कोर्ट में चल रहा है, ठीक है, लेकिन सरकार एक Tribunal का गठन कर दी तो हाई कोर्ट से वो मामला Tribunal को हस्तांतरण किया जा सकता है, उसको वहाँ पर ट्रांसफ़र किया जा सकता है, ठीक है। और, और इसके लिए कानून में जो भी प्रोविजंस है वो संसद बना के बता सकती है, ठीक है। उसके बाद जो भी प्रेसिडेंट का ऑर्डर होता है Article 371 डी के क्लॉज 3 के अंडर, Article 371 डी का क्लॉज 3 के अंडर जो भी प्रेसिडेंट ऑर्डर देगी उसको Tribunal बदल सकता है या उसको ख़त्म कर सकता है, वो Tribunal के पास हक होगा अगर जो संसद है वो चाहे तो ऐसा कानून में कर सकती है, ठीक है। उसके बाद जो संसद है वो अपने कानून में ये बता सकती है कि समय समय पर अगर Tribunal को जितना ज़्यादा इफ़िशियंट बनाए, जितना ज़्यादा बेहतर बनाए उतना अच्छा। तो Tribunal को अच्छा बनाने के लिए, ज़्यादा बेटर फंक्शन करने के लिए उसमें ऐसा ऐसा प्रोविज़न लगा सकती है जो पहले लगाया गया प्रोविज़न के सप्लीमेंट में हो, मतलब उसके साथ में लगाने से वो इफ़ेक्टिव फंक्शन करने लगे, या फिर उसके एकदम फॉर एग्जांपल कोई नया केस आ गया तो इंसिडेंट में अगर कुछ नया इंसिडेंट में प्रोविज़न लगाना पड़े तो वो लगाया जा सकता है, या फिर आ, कुछ इंसिडेंट में उस प्रोविज़न को हटाना पड़े तो वो हटाया जा सकता है। जो भी संसद को ज़रूरी लगे वो किया जा सकता है, ताकि जो ट्राइब्यूनल्स है वो अच्छे तरीके से काम कर सके और इफ़ेक्टिव रूप में काम कर सके, ठीक है। और जो भी प्रावधान इस आर्टिकल में बताया गया है वो उसका इफ़ेक्ट रहेगा इस संविधान के अंतर्गत, चाहे कोई भी नया नया कानून वगैरह आए फ़िलहाल के लिए। अब अगर आने वाला समय में अमेंडमेंट होता है संविधान में तो उसके लिए तो कोई नहीं जानता है, because future तो कोई नहीं देखा है, बट फ़िलहाल के लिए Administrative Tribunal का जो भी फैसला वगैरह रहेगा वो एकदम अडिग रहेगा एंड जितना भी प्रोविजंस इस आर्टिकल में बताया गया है वो सब सत्य रहेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही एंड इस आर्टिकल में बस इतना ही। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो उसको लाइक करो, इसको शेयर करो, कुछ भी पूछना है बताना है तो कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड अपने अपने जो भी व्यूज़ हैं वो अपने अपने व्यूज़ आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। Thank you very much.